मैं जब भी आपके साथ अपने वीडियो शेयर करती हूं उसमें कुछ चीज़ा जरूर शेयर करती हूं कि अगर अपनी गाड़निंग के वजट को कम करना है तो आप अपने लिए खुद के जो पौदे लेकर आते हैं उसे बीज बनाना ज़रूर स्टार्ट करिए जिससे कि अ मुझे लंबा करना पड़ा उसके पीचे कही सारे रीजन है एक तो बीज लेट लगाए थे दूसरा उनको सही पौट बहुत दिनों बात दिया लेकिन जैसे ही उन्हें अच्छी खाद और मिटी मिली वो ग्रोथ पर आगए और देखिए पहला फूल खिल गया दूसरा पौ और उनको बीज को हर्वेस्ट करने का टाइम भी याद रखेगा जिससे कि वो बीज जो है आपके पास सालों साल सुरक्षित रहे हैं और आप अपने गार्डन में कलर्स रेगुलर एड़ कर सके हैं अभी मेरे पास ये एक कलर है एक कलर किये है अब इन दोनों में ही कौन सा फूले का सारा इन दोनों के ही बीज कलेक्ट करोंगी और ये देशी पितुनिया है जिसमें पर्पल है और वॉिट है इनके भी करोंगी और बीज कहा रहे हैं इनके देखिए जब फूल खिल जाता है जब हम फूल को हटा देते हैं प्लक नहीं करना है उसको सिर्फ फूल को हटाना है तो आप देखेंगे इस तरीके की गोली सी बनी हुई है गरीन कलर की और जब यह मैच्चियोर हो जाती है एकदम सूख जाती है तो जैसे ही आप उसको टच करेंगे ब्राउन कलर की वो उसमें से बहुत ही महीन यानी जो राई का दाना होता है उसका भी कई गुना छोटा हिस्सा है आपके हाथ में आ जाएंगे छोटे छोटे बीज आप उनको हर्वेश्ट करके रख लीजेगा और अगले साल उनको सही समय आने पर लगाईएगा तो आपके हैं पर जो colors इस बार add हैं अगले साल भी वो colors सारे के सारे आपको as it is मिल जाएंगे तो ऐसे अपने gardening के वज़ट को कम करना सीखें डेंथस का मैंने बताई दिया आपको बाकी calendula के देखे dry होना शुरू हो गये हैं अब इनको harvest करके रखूंगे फ्लॉक्स के अभी बनने शुरू नहीं हुए हैं पर जैसे जैसे थोड़ा सा गर्मी का मौसम आएगा इसके बीज भी बनने शुरू हो जाएंगे और बाकी सबका मैंने बताई दिया है और हाँ बीज बनने के लिए pollination होना बहुत ज़रूरी होता है बहुत सारे लोग है जिनका मेरे बास reply आया है कि मैं हमारे यहां पर बीज नहीं बन रहे हैं तो देखे या तो वो आपका पौदा hybrid होगा hybrid पर बीज बहुत ना के बराबर बनते हैं और कब बनते हैं जब pollination हो जाता है फूल का तो मेरे या बीज बहुत अच्छे से आती हैं तो pollination तो easily होई जाता है तो मेरे यह यहा तो कई बार hybrid के भी बीज बन जाते हैं तो अगर आपके हम अदू मक् previous नहीं आ रही हैं तो उन यह देख पा रहे होंगे नीचे एकदम ब्राउन हो रहा है यह जब पूरा एकदम ब्राउन हो जाएगा ना हाथ लगाते ही आपके हाथ में बीज आ जाएंगे तो समझ लीजिए मैच्यूर हो गया तो इसे हर्वेस्ट करके सुखा कर रख लीजेगा यह देखे पैंजी का फ गर्मीनेशन कैसा रहता है यह मैं आपके साथ अगले साली शेयर करूंगे अगर मैं वीडियो बनाती रही तो बट बनाईएगा जरूर क्योंकि यह बहुत छोटी-छोटी सी टिप्स हैं जिनको फॉलो करके आप अपनी गार्डनिंग के बदर को बिल्कुत जीरो कर सकते है और एक ही बीज में सैक्डो बीज बनाने की ताकत होती है आप एक बीज लगाईए उसके बाद पौदा तयार होगा और पौदे तयार होने के बाद कितने असंग के संख्या में हमको बीज मिल जाते हैं तो इस चीज का ध्यान रखिए और अगर आपको कोई बीज देता है तो प्लीज पैसों में दे या फ्री में दे उस बीज की कीमत समझिए बीज बहुत मुश्किल से कलेक्ट होते हैं तो उनकी रेस्पेक्ट करिए और एक एक बीज को सहमाल कर उसे उगाईए वेस्ट मत करिए और खूब सारे कलेक्ट करिएगा इस पर डेट्स को फॉलू करत और वीडियोज पसंद आते हैं तो like, share and comment करी ही दिया करिए Thank you for watching